हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं प्रमुक आकर्शन है जिसके खेब का उपयोग शरीर के हिस्सों पर अस्थाई डिजाइनर बनाकर शुरूंगार के रूप में किया जाता है इसलिए सोज़त को महंदी नगरी के नाम से भी जाना जाता है सोज़त शहर की उत्पती और उत्पादित भारत की सबसे बड़ी महंदी मंडी है इस शेत्र में उत्पादित महंदी को दुनिया भर में राजस्थानी हीना के रूप में मानिता मिली है इस शेत्र में उत्पादित लगवग 90 प्रतीशत मेहंदी को लगवग 130 देशों में निर्यात किया जाता है इन्हें के कारण ये शेहर अंतराश्टिया मानचित्र पर भी छाया है खेतों से जब मेहंदी की फसलों की कटाई शुरू होती है तब राजसान, सहित, मद्यप्रदेश, उत्तप्रदेश, बिहार एवन अन्य राज्यों में भी मस्दूर आते हैं हजारों मस्दूरों से एक माह तक मेहंदी की फसले काटी जाती है विशेश बात ये है कि खेतों में मेहंदी की बुवाई सिर्फ एक बार ही होती है जिनकी फसल कई वर्षों तक कटाई होती है शेहर में सेकडो मेहंदी की फैक्ट्रियां है जिसमें मेहंदी की पिसाई होकर थैलियों पाकिंग होता है और पिछले कई वर्षों से मेहंदी कोन का यूग चला है सेक्डो विविसाय अपने अपने ब्रांडों के नाम कोन बना कर तयार किया जाता है सोज़त में कली चुना वह अजवाइन का भी उत्पादन होता है जो विभिन नराज्यों में सप्लाई किया जाता है बॉलिवुड की कई हस्तियां भी अपने हातों में रचा चुकी है सोज़त की मेंदी विश्व प्रसिद्ध सोज़त की मेंदी बॉलिवुड की एश्वर ये वो प्रियंका की बाद अब कट्रीना कैफ भी अपने हातों में रचाएंगी उलेकनिया है कट्रीना कैर्प की सवाई महादोपुर में विकी कोश की होने बाली शादी के दौवान सोज़त की महंदी अपने हाथों में सजाने के लिए कि सोज़त की व्यापारी निपीश अगरवाल की फॉम नाच्रिल होबल को 20 किलो महंदी पाउडर एवं 400 महंदी कोन का और दिया है जागरुक टेवी की सोज़त की दी से नथा नाम बोडाना की लिपोर्ट